हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट shubhendra singh chauhan, आप लोगों का स्वागत करता हूं सेशन के अंदर। दोस्तों, हाल ही में एक रिसर्च में पता लगा है कि एक व्यक्ति की जो आंखों के अंदर retina होता है वो एक व्यक्ति की असली Biological Age बता सकता है, क्रोनोलॉजिकल नहीं, Biological Age बता सकता है, जिसके जरिए हम लोग एक व्यक्ति के अंदर मौत का खतरा कितना है, उस वो कितना रिस्क पे है एट द डेथ, उस चीज को यहां पर हम लोग समझ सकते हैं। ये साइंटिफिक डिस्कवरी आने वाले समय में मेडिकल की दुनिया में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group और pathfinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। इसके अलावा आप लोग द हिंदू एनालिसिस की क्लास में रोज सुबह आठ बजे लाइव मेरे साथ में जुड़ सकते हो। और दोस्तों, अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो अभी ऑफर अवेलेबल है, जहां पर अट्ठारह महीने के सब्सक्रिप्शन के ऊपर आपको ट्वेंटी प्रतिशत तक का डिस्काउंट मिल रहा है with the code S R C ten. S R C ten code का यूज करने के बाद आपको सब्सक्रिप्शन केवल सिक्सटी फोर थाउजेंड के अंदर पड़ने वाला है। तो जाओ सब्सक्राइब करो, कोड क्या यूज करना है एस आर सी टेन। इतना ही नहीं, आप किसी भी स्पेशल क्लास को अटेंड कर रहे हो वहां पर अगर Unacademy में कोड मांग रहा है, कॉम्बैट को अटेंड कर रहे हो जो कि संडे के दिन है, उसके अंदर भी लिंक नीचे अवेलेबल है, अगर आप उसके अंदर भी इनरोल कर रहे हो, कोड मांग रहा है, तो आपको एस आर सी टेन वहां पर डालना होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आप समझने की कोशिश करते हैं हुआ क्या। बात कुछ ऐसी है कि अगर हम लोग आंखों की बात करें तो किसी शायर ने बहुत अच्छा लिखा है कि आंखें जो होती है वो मन का दर्पण होती है। उसी तरीके से आंखें जो होती है वो हेल्थ का भी एक बहुत बड़ा दर्पण होती है। जैसे आपके आंखों के अंदर अगर सूखापन है तो वो अर्थराइटिस की शिकायत का एक कहीं ना कहीं साइन होता है। इतना ही नहीं, कई बार आप देखते हो कि एक व्यक्ति की जो आइरिस होती है, जो आंखों का कलर वाला पार्ट होता है, उसके आसपास ब्लू, ग्रे या फिर व्हाइट कलर की रिंग बनने लगती है। यह अपने आप में कोलेस्ट्रॉल, हाई कोलेस्ट्रॉल का साइन होता है। इतना ही नहीं, कई बार क्या होता है कि आंखों के retina के अंदर डैमेज हो जाता है। ये आंखों के retina का डैमेज नर्वस डैमेज का अर्ली साइन है। अगर नर्व डैमेज होने वाली है, either out of diabetes, high pressure, coronary artery diseases, अगर नर्व डैमेज होने वाली है तो उसका अर्ली साइन जो है वो retina का डैमेज है। तो आप देख सकते हो कि आंखें जो है ना वो काफी बार कहीं कुछ हेल्थ के सेक्टर में बताती है। जैसे कई बार क्या होता है, अचानक से आपको एकदम बहुत तेज सा शॉक लगता है तो आपको ब्लरी दिखने लगता है। वो भी कारण किसकी वजह से, वो चीज भी क्या है, आपको हाई शॉक और हाई ब्लड प्रेशर, इन सारी चीजों का असर डायरेक्टली आपकी आंखों के ऊपर पड़ता है। वैसे ही एक टर्म होती है Biological Age और एक होती है Chronological Age. जैसे आपकी क्रोनोलॉजिकल बाय बर्थ आपकी एज बीस साल की होगी, पर आपकी बॉडी जो है ना वो बीस साल जैसे इफेक्ट नहीं देती है।
मतलब अगर आप 20 साल के हो, चार पांच लोग 20 साल के हैं, मतलब मेरे चार पांच स्टूडेंट मान लो एक साथ बैठे हुए हैं, वो पांचों ही 20 साल के हैं, बट उनकी बॉडी जो है ना वो 20 साल की तरह काम नहीं करेगी। कुछ लोगों की बॉडी जल्दी बूढ़ी हो रही है, जिसके अंदर उनके अंदर हेल्थ प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि वो कुछ इस तरीके की उनकी लाइफस्टाइल है, ठीक से नींद नहीं पूरी करना, प्रॉपर योगा वगैरह एक्सरसाइज वगैरह नहीं करना, हो सकता है कुछ बैड हैबिट भी हो, either smoking a cigarette is also kind of sign of early death. तो ये सारी चीजें जो है ना वो आंख के ऊपर ज्यादा असर करती है। और आप देखोगे तो ऐसे लोगों की Biological Age ज्यादा होती है, वो दिखेंगे वो सामने से तो 20 साल के हैं, पर उनकी बॉडी 25 या 30 साल की भी हो सकती है। वहीं कुछ लोग होंगे जो ज्यादा एक्सरसाइज करेंगे तो वो आपको जल्दी बूढ़े होते हुए नहीं दिखेंगे। आप देखोगे तो कुछ लोग आपको देखने को मिलते हैं जो 60 साल के पर लगेंगे नहीं 60 साल जैसे, क्योंकि वो रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं, उनकी डाइट बहुत अच्छी है, उन लोगों ने अपने आप को प्रॉपर मेंटेन किया हुआ। कई बार ये चीज भी देखने को मिलती है। तो वो क्या होता है, वो होता है Biological Age, कि एक व्यक्ति बायोलॉजिकली कितना बड़ा हो रहा है। एक होती है Chronological Age 20 साल की और एक होती है biological age. Biological age real में बताती है कि आपके ऊपर कितनी डेथ रिस्क है। कई सारे लोगों की जल्दी डेथ हो जाती है, हालांकि कोई एक्सीडेंट नहीं होता, कैंसर वगैरह जैसी बीमारी नहीं होती उसके बावजूद, और कई सारे लोगों की लेट डेथ होती है। क्यों? क्योंकि Biological Age का अंतर आता है। ऐसे केस में अगर हम लोग आई retina की बात करें तो आंखों के जो पीछे वाली जो सतह है ये आई retina को दर्शाती है। ये आई retina कितना हेल्दी है या कितना वीक है, ये दोनों बताता है कि एक व्यक्ति की Biological Age क्या है। मतलब आई retina डायरेक्टली मिरर करता है कि एक व्यक्ति की ट्रू Biological Age क्या है। अगर इसी को मैं Chronological Age से कंपेयर करूं तो मैं पता कर सकता हूं कि एक व्यक्ति के ऊपर डेथ रिस्क क्या है। ये सारी चीजें हमको पुरानी सारी चीजों से समझ में आ रही थी, क्योंकि ये सारी चीजें हम लोग को देखने को मिली कि आंख के ऊपर हर चीज का डायरेक्ट असर पड़ता है। जैसे कि कोई स्मोक करने वाला व्यक्ति है, उसकी आंखें आपको कमजोर मिलेगी। कोई व्यक्ति है जो उसको बुखार आ रहा है तो उसकी आंखों के ऊपर उसका डायरेक्ट असर पड़ता है, इस कारण से आई टेस्ट किया जाता है। कई बार ये हाइपोथेसिस चल रहा था कि जो आपके हार्ट अटैक वगैरह, कार्डियोवास्कुलर जो डिसीजेज होती हैं, किडनी डिसीजेज होती हैं, उसका असर भी आंखों के ऊपर डायरेक्ट पड़ता है, और यह भी रिसर्च थी। उसके बाद यह हाइपोथेसिस था कि क्या आंखें सच में एक रियल Biological Age को दर्शा सकती है, और उसके ऊपर एक प्रॉपर रिसर्च की गई। जब प्रॉपर रिसर्च की गई ऐसे व्यक्तियों पर जिनकी एज 40 से 69 के बीच में, क्योंकि ऑब्वियसली जिनकी उम्र बहुत कम होती है वहां पर Biological Age और Chronological Age में ज्यादा अंतर नहीं होता है, पर जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं वैसे वैसे हेल्दी हैबिट जो है वो ना होने के कारण Biological Age और Chronological Age में एक बड़ा डिफरेंस आ जाता है। क्योंकि यहां पर आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं अलग-अलग प्रकार के लोगों में, तो उन लोगों को यहां पर चेक किया गया और उनके आंखों की पिक्चर्स निकाली गई, उनकी एक्चुअल एज पता थी। फिर उसके बाद डीप लर्निंग मॉडल क्रिएट किया गया जो कि एक मशीन लर्निंग का मॉडल है। यह क्या करता है, आंखों से देख के एक व्यक्ति की एज बता सकता है, क्रोनोलॉजिकल नहीं बायोलॉजिकल। आंखों से Biological Age जो है वो यहां से पता की गई और Chronological Age ऑलरेडी पता थी। इन दोनों के बीच में एक डिफरेंस निकाला गया और उस डिफरेंस के आधार पर बताया गया, इस डिफरेंस को कहा गया retinal age गैप, कि क्रोनोलॉजिकली उसकी आंखों की एज इतनी है पर बायोलॉजिकली उसकी आंखों की एज इतनी दिखा रहा है। इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है उसे retinal age गैप बताया गया और इसके आधार पर एक व्यक्ति के अंदर कितनी डेथ रिस्क है उस चीज को चेक किया गया और पता लगा कि जब एक्चुअल एज और Biological Age के बीच में डिफरेंस लगभग 2% लगभग एक साल का होता है, तो हर एक साल के डिफरेंस पे, जैसे एक साल का है तो डेथ के ऊपर रिस्क 2% तक बढ़ जाएगा। अगर 2 साल का डिफरेंस है तो डेथ रिस्क 4% है, अगर 3 साल का है तो डेथ रिस्क 6% है। इस तरीके से अगर ये डिफरेंस बहुत ज्यादा है, जैसे 3 साल, 5 साल, 10 साल इतना है, तो ऐसे केस में डेथ रिस्क 67% तक हाई होता है due to any specific disease, जैसे ब्लड प्रेशर है, जैसे कि शुगर है, इन सारी चीजों की वजह से भी डेथ रिस्क क्रिएट होता है और वो डेथ रिस्क जो है वो retinal age गैप के जरिए यहां पर पता किया जा सकता है। वहीं ये मॉडल कहीं पे फेल भी हो जाता है, जैसे कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस जो होती हैं या फिर कैंसर जो होता है, ऐसी बीमारियों की वजह से एक व्यक्ति की कितनी जल्दी मृत्यु हो सकती है वो यहां पर पता नहीं लग पाता है, इस फॉर्मूले से पता नहीं लग पाता है। बट अगर हम लोग बात करें हार्ट की डिसीज, जो कि कार्डियोवास्कुलर डिसीजेस भी हम लोग जिसको कहते हैं, हार्ट की डिसीज डायरेक्टली आपकी retinal age से लिंक करती है। retinal age जितनी ज्यादा होगी हार्ट की डिसीजेस उतनी ज्यादा उभर के आएंगी, ये एक कोरिलेशन है। पर कितना डेथ रिस्क है वो इस फॉर्मूले से पता नहीं लगता है, इस कारण से हम लोग कह रहे हैं कि ये मॉडल यहां पर आगे फेल हो जाता है। इवन जब रिसर्च की गई तो कुछ लोगों की ब्रेन डिसऑर्डर के कारण डेथ हुई, वो ब्रेन डिसऑर्डर के कारण जो डेथ होती है उसके बारे में भी पता नहीं लग पाता है इस फॉर्मूले से। अदरवाइज किसी भी स्पेसिफिक बीमारी से कितना डेथ रिस्क है वो हम लोग पता कर सकते हैं retinal age गैप के जरिए। यहाँ पर ये एक प्रॉपर रिसर्च जो है वो रिसेंटली उभर के आई है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। लेक्चर अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलना, नीचे कमेंट करना मत भूलना SRC10, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और, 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 और फॉर आवर लॉयल सब्सक्राइबर्स, अपनी हेल्थ के ऊपर ध्यान दो, हैव अ हेल्दी हैबिट, क्योंकि कई बार आप लोगों को शॉर्ट टर्म में ऐसा नहीं लगता है कि हेल्दी हैबिट होने से कोई असर पड़ता है, बट लॉन्ग टर्म में उसका सच में बहुत असर पड़ता है, क्योंकि उसकी वजह से आपकी Biological Age जो है वो बढ़ती या कम होती है। बायोलॉजिकल एजेस के ऊपर कंट्रोल पाया जा सकता है विद योर हेल्दी हैबिट। आज अगर आपकी Biological Age ज़्यादा है और उसके बाद में आप अगर हेल्दी हैबिट्स अपनाते हो तो आप पाओगे कि आपकी Biological Age कम होती जा रही है और आपके डेथ रिस्क जो है वो अपने आप किसी भी स्पेसिफिक बीमारी से कम हो सकता है। ठीक है, तो वो चीज़ जो है आप ध्यान रखो। इन सारी चीज़ों के अंदर छोटी-छोटी चीज़ें हैं पर बहुत बड़ा असर आपकी हेल्थ के ऊपर डालती है। इसके अलावा अगर आपको Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना है तो आप कोड यूज़ कर सकते हो SRC10। 64,000 का सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है डेढ़ साल का, जहां पर 20% तक का discount with the code SRC10 मिलता है। प्लस के सब्सक्रिप्शन की बात करें तो आपको ये प्लस के सब्सक्रिप्शन के प्राइस दिख रहे हैं। विद द कोड SRC10 यहाँ पर 10% का डिस्काउंट आपको मिलेगा। आइकनिक सब्सक्रिप्शन में भी आपको 10% का डिस्काउंट मिलता है। इसके अलावा दोस्तों आ, अगर आप इस कोड का यूज़ कर सकते हो और मेरे को स्क्रीनशॉट भेजते हो, ठीक है, कि आज मैंने सब्सक्रिप्शन लिया है, तो उसके बाद आपको पर्सनली मेरे द्वारा गाइडेंस दिया जाएगा कि किस तरीके से आपको तैयारी करना है, अगर आपने तैयारी की तो क्या आपको ध्यान रखना है, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट स्ट्रेटेजिकली पहले पढ़ना है, ऑप्शनल कैसे डिसाइड करना है, आपके सारे कंफ्यूजन मेरे द्वारा दूर किए जाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।